मैं रखुनात प्रशाद चर्चा कर रहा हूं सोसल जस्टिस आइकन स्रीचंद्र का प्रशाद जिग्यासु जी के समाजिक नया के योद्धाओं में स्वर्गेश चंद्र का प्रशाद जिग्यासु का नाम भी सदा सरदा से लिया जाता रहेगा इनका जल्म लखनों के गाउं में पिछरे वर्ग में हुआ था वर्श उनी अठारा सो नवासी में उत्तरी भारत में स्वामी अचूता नंद के द्वारा चूवा चूत विरोधी अंद्वलन श्वातंत्रता से पहले चलाया जा रहा था उस्तरी जिग्यासुजी जुरे इन्होंने दलितों और पिछरों को एक मंच पर लाने का काम गिया तथा हिंदी में सभी को महान, संत कभीर, रैदास, फूले, पेरियार और अंबेटकर के विजारों से परिचाई कराते रहते थे अंबेटकर रचित कई पुष्टकों का अंग्रेजी से हिंदी में इन्होंने अनुवात किया था तथा उनके विचारों के प्रसार है तो उन्होंने अपना एक प्रेस भी बनाया था ये एक कमजोर पिछरी जाती से आते थे इन्होंने हिंदू आंदोलन में बहुत यात्राएं भी कि थी आदी हिंदू आंदोलन तथा छुवा छूत का इन्होंने दंस भी जेला था और देखा था ये सांदोलन से कई अन्य पिछर समाज के नेता भी जूरे थे जैसे स्री शिवद्याल सिंग्चोरशिया, श्री राम चलन निशाद, श्री चौधरी श्याम लाल धोवी इत्यादी डॉक्टरा मेटकर द्वारा गटे डिप्रेश्ट क्लास फेटरेशन से ये जूरे तथा संग्ठन के पदाधिकारी भी रहे इनका महत्वपुन संग्ठन हिंदू समाज सुधार था जिसके द्वारा छुवा चूत के विर्थ जन जाग्रन का कार्य किया गिया ये बहुत ध ठिस्तकों की र치는 इन्होंने की मूल निवासी के तत्य को लोगों को बतलाया इन्होंने पूरr सना पैक्ट के बाद कुछ लोगों के साथ गांधी जी से मुलाकात कर पिछरों और दलितों के हित की बातों को भी इन्होंने रखा था सच्सा जाए तो डॉक्टर बिया रम्बेटकर साहब की रचनाओं का हिंदी में अनुबाद कर इन्होंने सारे उत्तरभारत में उनके विचारों के प्रचार प्रशार में अशिम योगदाउं दिया है। अब तक मैंने चनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को में सब्सक्राइब करें, ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो करने आप उत्रत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए सुब कामना है। धन्नबाद जाए।